देख रहे हैं sdm_news, मैं हूं रियाद अंसारी। इस वक्त मैं महाराष्ट्र के ऐतिहासिक शहर औरंगाबाद से बात कर रहा हूं और औरंगाबाद में एक मिट्टे मिटमिटे का परिसर है और यहाँ पर GLYSA जो चलाते हैं उसके जो मालिक हैं टूर्स के, और मैं उनके साथ खड़ा हूँ। और आज हमारा मुलाकात लेने का एक मकसद है। आज पूरे महाराष्ट्र में कई वाक़यात देखने में आ रहे हैं कि बहुत से जो लोग उम्रा को जाते हैं उनके साथ धोखाधड़ी हो रही है, बदमाशी हो रही है, बोलते कुछ है करते कुछ है, और ये सारी बातें तो लोगों में तशवीश का माहौल, किस पे भरोसा करे कैसे ना करे, इन तमाम बातों खुलासों के लिए, ताकि वो ऐसे लोग जो धोखा दे के शिकार हो रहे कहीं ना कहीं उनको एक राहत मिले, यही मकसद से ये बातचीत की जा रही है। सर, हमारे चैनल में आपका खैर मकदम है। सर, ये बोलिए कि आप टूर्स चलाते हैं, पहले आप ये टूर्स का नाम बोलिएगा, कब से चला रही है बोलिएगा, और ये वाक़यात हो रहे हैं बहुत से, जैसा लोग भाग जाते हैं, कुछ मिलते हैं ऐसे, ये क्यों होता है, इसकी रीज़न क्या है?
देखिए, मेरा नाम समीर गौरी है और मैं GLYSA INTERNATIONAL TOURISM का सीईओ हूँ। और हमारा जो टूर है, हमारे डॉक्टर समद सिद्दीकी साहब, हाजी साहब, पिछले 16 साल से हमारा टूर चालू है नागपुर में।
जी।
मराठवाड़े में तो हमारा अभी 2-5-6 महीने हो गए। और मराठवाड़ा, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका और हैदराबाद, तब तेलंगाना, इतनी जगह पे हमारा टूर इंडिया में चालू है।
जी।
और जो आपने सवाल करे कि भाई लोग क्यों भाग जाते हैं, इसके बहुत सारे रीज़न हैं। बहुत सारे लोग उठ रहे छूट रहे, 10 बाय 10 का ऑफिस खोल रहे और टूर चला रहे, कोई मजबूरी में चला रहे, कोई ईमानदारी भी है उसमें। ऐसा नहीं कि अब सारे के सारे चोर हैं, ऐसा नहीं कुछ नहीं है। और कोई भी टूर वाला चोर नहीं होता और कोई भी टूर वाला भागना नहीं चाहता। मजबूरी हालत ऐसी आती है, आ, तो उसमें वो ये बिज़नेस है और सुंदर तरीके का बिज़नेस है।
जी। जी।
और बिज़नेस के अंदर बाई चांस कभी उसको लॉस आ गया तो हम लोग उसको जो है जूते चप्पलों से मारते हैं, वो डर के भाग जाता है।
सर, लॉस कैसा आता है? जैसे आपने कहा लॉस, लॉस कैसे आता है?
लॉस में आने का एग्जाम्पल ये है कि भाई सबसे उम्र का सबसे बड़ा होता है टिकट, एयर टिकट,
एग्जाम्पल। जी। सर समझा के बोलेंगे आप लॉस कैसा हो?
हव हवाई जहाज़ का टिकट।
जी जी।
हवाई जहाज़ का टिकट किसको सस्ता मिल जाता है, किसको महंगा मिल जाता है।
जी जी।
और हमारे पास में भाव करने का बड़ा स्ट्रेस चालू है।
जी जी।
सामने वाले ने बोला 20 दिन के भाई आपको 1 लाख रुपए देना है, वो तो नहीं नहीं वो तो बयानवे ले रहा, नहीं नहीं वो तो 85 ले रहा।
अच्छा। जी।
तो वो चक्कर में सामने वाला बोलता वो बयानवे ले रहा, वो 85 ले रहा क्या, चल मैं, मैं 82 लेता, क्योंकि मैंने टिकट खरीद चुका हूँ।
जी।
मेरा 4 तारीख का फॉर एग्जांपल मेरा टूर जाने वाला है, मेरे पास में 15 टिकट बचे हुए हैं और टिकट बच गए तो मेरे गले आने वाले हैं।
जी। जी।
तो फिर मैं इस सूरत में क्या करता हूँ कि भाई टिकट बेचने के लिए सस्ते सस्ते में आ जाओ आ जाओ, बयासी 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 अस्सी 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 अठहत्तर सब सब में आ जाओ। और फुल मेरे को मालूम मैं 2-4-5 लाख में लॉस में है, लेकिन फ़िलहाल मैं 15-20 लाख लॉस से बचने के लिए 2-5 लाख का लॉस में सहन कर लूँगा। और वो लोगों को लेके चले जाता है उन्हें, अब बोलता है ये गड्ढा मैं अगले टूर में भर लूँगा।
जी।
बाई चांस अगर अगले टूर में उसका गड्ढा नहीं भरा गया तो उसको भागना, उसको निकलना पड़ता है। ये सच्चाई है।
सर अभी आपने कहा कि दस बाय दस पे दस बाय के रूप में आप खोल ले रहे हैं लोग।
हाँ हाँ
सर मेरा सवाल ये है, मैं उन लोगों के लिए पूछ रहा हूँ नॉलेज के लिए, ये इसको गवर्नमेंट की परमिशन कैसी मिलती है?
हाँ हाँ
क्या कोई भी खोल सकता है?
कोई भी खोल सकता है, एक शॉप का लाइसेंस निकाल लो।
इस पर कुछ ऐसा बंधन नहीं है?
नहीं नहीं, कोई बंधन नहीं है।
तो इस पर फिर कैसा रुकावट होंगी जो अगर इस तरह की जो गलत हरकत कर रहे हैं?
सबसे पहले ये पूछ लीजिए आप जो, हाँ एक ख़ास बात है कि आप दस बाय दस में खोलो या पाँच बाय पाँच में खोलो, भाई आपकी क्या कैपेसिटी है, आपके, आपको उसका अधिकार है, आप दस बाय दस में ऑफिस खोलो या मेरे जैसा बड़ा बड़ा ऑफिस खोलो, कोई दिक्कत नहीं।
जी।
हमारे पास जो कैपेबल है हम वैसा ऑफिस खोल सकते हैं। प्रॉब्लम उसका नहीं है। प्रॉब्लम क्या आता कि जब हम किसी टूर वाले के पास गए तो पहले उससे पूछो भाई क्या आप मेरे को जो पैकेज दे रहे ये पैकेज में आप जीएसटी बिल ले रहे क्या, बिल मेरे को जीएसटी का देंगे क्या?
जी। देते सर, ऐसा होता है?
आप देख लो, पता कर लो,
नहीं मुझे इल्म नहीं, मैं उनके लिए पूछ रहा हूँ ताकि मालूमात में इजाफा हो।
मैं देता हूँ।
आप देते हैं?
हाँ,
तो देने का तरीका कैसा रहता है सर?
अब कोई बिल अगर मैं पचास, मेरा, मेरा जो है फिक्स रेट रहता है। अब मैं बीस दिन में मैं अभी जो मेरा जो चार तारीख का टूर जा रहा, एक लाख पाँच हज़ार का टूर है, वो इंक्लूडिंग जीएसटी।
जी। जी।
अगर अब इंक्लूडिंग जीएसटी का मतलब ये होता है कि फाइव परसेंट अगर मैं एक लाख का टूर आपको दूँ तो मेरा काम है मैं आपको पचानवे हज़ार का बिल दूँ और पाँच टके जीएसटी लिख कर दूँ उस पर, ऐसा टोटल एक, एक लाख का बिल मैं आपको दूँ, उस पर बताओ कि पाँच टके मैंने गवर्नमेंट को आपका भरा हूँ।
जी।
<clears throat> यही नहीं, इसके अलावा पाँच टके सी टी एस टैक्स। ये सी टी एस टैक्स ऐसा है कि जो इंसान यहाँ से विदेश जा रहा है तो गवर्नमेंट का ऐसा रूल है कि जो इंसान विदेश को जा रहा है गवर्नमेंट को बताए बगैर, तो बताए बगैर जा रहा, तो उसने इसलिए जीएसटी बिल मंगा जा रहा, इसीलिए उन्हें जो बाहर जा रहा उसका पाँच टके सी टी एस टैक्स उसको भरना है, ताकि वो उसकी जो बैलेंस शीट है वो बैलेंस शीट में वो बताए कि मैंने एक लाख रुपए उम्र को गया था, इंटरनेशनल कहीं बाहर गया था मैं घूमने के लिए, वहाँ पर मेरा डेढ़ लाख रुपए खर्चा आया, डेढ़ लाख का सी टी एस टैक्स मैंने साढ़े सात हज़ार रुपये आपको भरा हूँ, उसकी पावती ये है, तो वो साढ़े सात हज़ार रुपये गवर्नमेंट उसको वहाँ से वापस देती है, वहाँ से वापस देती है।
जी। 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 जी।
तो अगर कोई अगर सी टी एस टैक्स भर के अगर पावती ले रहा हूँ, दे रहा हूँ आपके पास, और कोई जी एस टी का बिल आपको दे रहा हूँ, तो फिर वो पाँच पाँच का भी ऑफिस है तो आप बिंदास आँख बंद करके उसके पास से आप उम्र को जा सकते हो।
सर अब जो एक माहौल चल पड़ा है पचासी हज़ार में, नब्बे हज़ार में, तो क्या वो लोग भी जीएसटी कार्ड देते होंगे सर? मैं एक मालूमात के लिए पूछ रहा हूँ, आप मुझे इल्म नहीं।
मैं देता हूँ, मैं देता हूँ, बाकी लोग देते नहीं देते, लोग लेते नहीं लेते, वो उन, उन, उनका इंटेंशन है, मैं नहीं बोल सकता।
जी। सर एक एक माहौल चल पड़ा है कि भाई चार उम्रें करा देंगे, पाँच उम्रें करा देंगे, तो लोग सोचते हैं यार कि एक बार उम्रे को जाते हैं तो पांच बार उम्रें कैसे हो रहे? एक सवाल एक आम जहन के नागरिक में आता है, उभरता है, क्या कहेंगे इसके ऊपर आप?
वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं ये कहना चाहूँगा इस बारे में, जो लोग कहते हैं कि पाँच उम्रें करना है, करवाना है, वादे करते हैं, तो आप मुझे एक बात बताइए, रहना है आठ दिन, कितने दिन जाता है हाजी, एक उम्रा करता है पहला, दो दिन उसके ख़राब हो जाते हैं।
जी। आठ दिन। जी जी। जी।
उसके बाद हाजी मशीन है या अशरफुल मखलूक़ात है। सबसे मेरा पहला सवाल, मशीन तो नहीं है, ऑयल डाले और चालू कर दिए।
हाँ। जी।
तो मेरे हिसाब से पाँच उम्रें जो करवाने की बात करते हैं, ये सिर्फ बिज़नेस को बढ़ावा देने के लिए और हाजियों को अपने तरफ रुजू करने के लिए और हाजियों को वहाँ ले जाकर आठ दिन में उनको इतना थका देते हैं कि मदीने में आठ दिन उनको रेस्ट करा देते हैं।
सर पाँच का मतलब समझाइए, जैसा एक बार चले गए आप मदीना ज़ियारत हो, हाँ पाँच कैसा, चार इजाफा।
जी, अब ये भी बताता हूँ आपको मैं, जैसे हाँ, जैसे कि हम लोग इंडिया से मक्का पहुँचे, एक उम्रा हो गया।
जी जी
दूसरा ज़ियारत के लिए जाएंगे, ज़ुहराना से एक उम्रा हो जाएगा।
जी।
तीसरा मस्जिद आयशा से कराएंगे, चौथा ताइफ से कराएंगे। अब रहा पांचवा सवाल, तो बोलेंगे फिर मस्जिद आयशा चले जाओ वापस।
जी वापस। तो ये सही है या गलत इस्लामी तो शरीयत एतबार से?
शरई एतबार से मैं इस मामले इस मामले में कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन एक बात ज़रूर कहूँगा, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, इंसान हैं।
मतलब जी। जी।
अल्लाह ताला ने हमें बहुत अच्छा मौका दिया है हर एक को यहाँ पर जाने के लिए, बैतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत नसीब अता फरमा रहा है। लेकिन अगर आप एक उम्रा एक उम्रा सही तरीके से करो तो तक़ब्बल मिन अल्लाह व मिनकुम, यानी कि अल्लाह कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह की है। तो अल्लाह ने हमको हम मेहमान बनाकर बुलाया, इसलिए मेरी गुजारिश है कि जिस्म को थकाओ मत, ज़्यादा से ज़्यादा तवाफ़ करो और ख़ज़ाई उम्री वहाँ अदा करो, क्योंकि एक रकात का सवाब एक लाख का है मक्का में।
जी। जी।
तो मैं ये समझता हूँ कि जितनी नमाज़ें आप हरम शरीफ के अंदर पढ़ेंगे, जितना बटोर सकते हैं सवाब उतना बटोरो। खाली उम्रे के चक्कर में अपने सेहत को वो मत गलाइए वहाँ जाने के बाद। हाँ, तीन उम्रे हो सकते बड़े आसानी से, एक जाते बराबर का उम्रा, एक जोराना का उम्रा और एक ताइफ का।
जी।
अब मस्जिद आयशा का जो उम्रा है ये कर सकते हैं आप, लेकिन उसके वजूहात कुछ अलग थे, लेकिन आजकल सब लोग जा रहे हैं इसलिए।
जी।
उनका सवाल था फ्री भेजते ये लोग पाँच उम्र फ्री करा कराना इन्हों कराता क्या कोई और कराता?
पाँच, उसका क्या है सर?
नहीं नहीं नहीं, ये टूर वाले ही करा रहे हैं सब। बिज़नेस पॉलिसी बताया ना आपको मैंने, ये हाजियों को अपने टूर की तरफ रुझान करने के लिए बिज़नेस पॉलिसी है ये, यानी अपनी इनकम सोर्स बढ़ाने के लिए फ्री जो कराते हैं, जैसे कि
जी।
नहीं नहीं।
मुअल्लिम जो है वीज़ा का, जो हम वीज़ा लगाते हैं, वीज़ा के अंदर एयरपोर्ट से मक्का तक है, मक्का की ज़ियारत से लेके जोराना से वापस, जोराना अगर उसके इसमें है बस के अंदर तो वो करवाएगा, नहीं तो नहीं करवाएगा, वो टूर वाले को चार्ज करेगा।
हाँ। हाँ। जी। जी।
ज़ियारत के बाद जहाँ ज़ियारत जबले नूर पे ख़त्म होती है तो उसके बाद अगर वो बस वाल कंपनी के तरफ से अगर वो परमिट देता है कि नहीं आप जोराना को हम फ्री में कराएंगे, तो बस कंपनी वो फ्री करवाएगी।
जी। जी।
बस ये दो ही चीज़ें हैं, बाकी मस्जिद आयशा से और ताइफ से ये टूर के जानिब से करवाना पड़ता है।
देखिए सर, मैं एक हिंदुस्तानी लहजे में सवाल करूंगा आपको। जैसा अगर मैं अजमेर शरीफ गया, क्योंकि हिंदुस्तान में बहुत बहुत बड़े बुजुर्गान हस्ती है, मैं मेरी एक समझ से पूछ रहा हूँ आपको मोटे मोटे तौर से, जैसा मैं किसी होटल में रुका हूँ और वहाँ से अगर मुझे वहाँ का कोई रहबर बोलिए, वो मुझे पांच बार जो है तो ख्वाजा अमीर रहमतुल्लाह के बारगाह में ले जा रहा है, पांच बार होटल से पांच बार होटल, ऐसा होता है या कुछ और मसला है?
नहीं, ऐसा ये ऐसा है कि टूर वाले ले जाते हैं।
मतलब है क्या है? जी।
पहला उम्रा मस्जिद आयशा से और दूसरा ताइफ से और एक जोराना से, ये चार उम्रे का सुना था मैंने, ये टूर वाले करवाते हैं यानी कि।
जी। जी।
लेकिन जो हरम शरीफ के अंदर जाने की बात है, ये मुअल्लिम का काम है। जो कंपनी के थ्रू आप जाते हैं वहाँ पर एक मुअल्लिम साथ में रखा जाता है जो आपकी खिदमत में लगे रहते हैं, हरम शरीफ में लाना और ले जाना हर नमाज में।
उनका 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 सवाल ये है कि भई ये आप करा रहे या टूर वाले करा रहे। तो उसका मेन खुलासा ये है कि जैसे जो अफवाह चल रही कि हम चार कराएंगे पांच कराएंगे, हम नहीं कराते।
जी।
ये इंक्लूड जो है तो आपके वीज़ा में है।
पैकेज में।
अच्छा।
हाँ, उसके अलावा अगर आप करते हैं तो आप मस्जिद आयशा से जाके कर सकते हैं।
वीज़ा वाला कराते हैं, जिसको कंपनी बोल रहे ना, जिसको कंपनी बोल रहे हैं साहब,
हाँ,
जी।
नहीं नहीं नहीं,
एक्चुअली वो वीज़ा कंपनी होती है
ये इंक्लूड वीज़ा
जी जी।
जिसके हम पैसे ऑलरेडी भर चुके होते हैं।
में है।
भर चुके होते हैं।
कौन? ज़ायरीन जो उम्रा को आते हैं,
उसके अलावा अगर आपको करना है तो आप।
हाँ।
वो लोग उस चार उम्रे के तीन उम्रे के जो वहाँ पे जो मक्का के जो अतराफ़ की ज़ियारत जो कराने की जो ज़िम्मेदारी होती है वो कंपनी की होती है, टूर कंपनी की, टूर वालों की, हमारी नहीं।
जी। जी।
जो जो वीज़ा देते हैं, वीज़ा कंपनी का काम होता है ये बस से इधर घुमाना उधर घुमाना उधर घुमाना, जैसा आपका नाम लिया है साहब ने, मस्जिद आयशा, मस्जिद ज़ोराना, ताइफ, जो कंपनी के पास इंक्लूडिंग है, तो लोग वहाँ जाने के बाद में अपने आप एहराम बांधते हैं और जाके अपने हाथ से उम्रा कर लेते हैं।
जी। जी।
उसमें हमारा टूर वाले कहाँ कराते हैं? हम तो एक बम्बे से जो कराते हैं वही कराते हैं, बाकी जो लोग उम्रे करते हैं उसको हम हमारा नाम दे डालते हैं। हमारा नाम तो देना गलत बात है, क्योंकि ये जो आपने जो वीज़ा के पैसे दिए हैं वो कंपनी कराती है उसको,
अच्छा अच्छा। सर आप जब इतना पर्दाफाश कर रहे थे, एक सवाल अब जहन में आ गया।
समझे?
एक तसव्वुर पाया जाता है कि भाई 500 मीटर पे होटल, तो मेरे को ऐसा लगता है कि एक तसव्वुर जैसा कि मक्का शरीफ है, मक्का शरीफ के पास होटल है, तो मैं सोचता हूँ कि भाई ये मक्का में होटल कहाँ से आ गया अंदर अहाते में। एक तसव्वुर आता है पाँच सौ मीटर होटल साहब तो बहुत करीब होता है ना, एक मेरी अपनी सोच बता रहा, इस तरह इसकी वजाहत फरमा दे, क्योंकि आप अक्सर वहाँ जाते आते रहते हैं।
देखिए, हरम शरीफ काबतुल्लाह बैतुल्लाह शरीफ जो है, वहाँ से सहन का जो मामला है तो तकरीबन 400 मीटर का मामला है।
जी।
कहाँ से?
मेन गेट से हरम
खाने काबा से गेट तक हरम के सहन ख़त्म होने तक 400 मीटर का मामला है वो।
जी। जी।
वहाँ से जो सामने होटल है, अगर आप जितना कहते हैं ना कि मीठा मीठे में जितनी शक्कर डालोगे तो उतना मज़ा आएगा, हलवे में जितना घी रहेगा या खोए में जितना चिकनाहट रहेगी उतना मज़ा आएगा।
जी जी। जी।
पैसा दो और सर्विस पाओ वाला काम है।
जी।
अब रहा सवाल 600 मीटर 500 मीटर, तो ये हरम का जो सहन है वहाँ से 600 मीटर है,
तो वैसा वो एक हज़ार से ऊपर हो जाता,
और वैसा देखा जाए तो वो कैलकुलेशन में 1150 मीटर आता है वो।
तो किलोमीटर कितना आता सर, किलोमीटर के हिसाब से?
एक, एक किलोमीटर और 100 मीटर, यानी 1100 मीटर का मामला है वो।
एक डेढ़।
यानी एक किलोमीटर दूर होटल होती है काबतुल्ला से।
जी, काबातुल्लाह से, काबातुल्लाह से अंदर से।
अच्छा।
और अगर हरम के सहन से लगाएंगे तो साढ़े छः सौ मीटर, चार सौ मीटर, पाँच सौ मीटर, तीन सौ मीटर, जितने आप पैसे देंगे वो सर्विस मिलेगी आपको।
सर अब एक, एक सवाल ये है कि अब जो नए लोग नए जाने वाले हैं और तो उनके लिए कुछ ऐसा एक समझने के लिए कोई पैगाम, कोई मशवरा देंगे आप?
कोई भी टूर से जाइए, जीएसटी बिल वो दे रहा है, उसका जीएसटी बिल है, टीसीएस सर्टिफिकेट इसके पास में है, तो आप जा सकते।
जी। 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 सर मैं आपके पीछे देख रहा हूँ तस्वीर में तुर्की की काफ़ी फ़ोटो से ऐसा लग रहा है कि आप तुर्की के रहने वाले, ऐसा महसूस हो रहा है। क्या कहेंगे इसके ऊपर आप?
हाँ नहीं, तुर्की का तो नहीं है, लेकिन हम तुर्की से ज़्यादा लगाव है और तुर्की के बहुत सारे टूर हमने यहाँ से लेकर गए हैं।
जी।
और हर चलो तुर्की का जो नारा लगाया हमने महाराष्ट्र में, तो बहुत लोग मुतासर भी हुए और बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े भी हैं।
जी। जी।
उसमें ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं आप, ये ये बिलेजिक एक एरिया है तुर्की में, वहाँ के ये शेख अदाबाली का बहुत बड़ी स्टोरी है, बहुत बड़ी हिस्ट्री है इनकी साहब की।
जी। जी। जी।
हालांकि इन्होंने कलाकार है जो वो इनके जो जिनकी इन्होंने कलाकारी जिन्हों इनका जो उन्होंने रोल किया है, तो जो उनके असल किरदार जिसका था वो बहुत बड़ी हस्ती है वहाँ की।
जी। जी। जी।
तो ये बिलेजिक में है। ये तो आया सोफिया है जो इस्तांबुल के अंदर पाया जाता है, जो पहले चर्च था, बाद में वो बना म्यूज़ियम बना।
जी।
अभी जो यहाँ के जो राष्ट्रपति है उन्होंने फिर से उसको मस्जिद बनाया है।
जी।
ये आया सोफिया मस्जिद है। इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो वो शेख अदाबाली, उसके बाद में यह है इब्नुल अरबी।
जी। जी। जी।
इब्नुल अरबी इनके भी बड़ा बहुत बड़ी हिस्ट्री है, तो उसके लिए आपका वीडियो भी बहुत लंबा हो जाएगा, उनकी हिस्ट्री मैं सुनाऊंगा।
जी। नहीं नहीं नहीं, मुख्तसर ही बता दीजिए।
<laughs> चलो उसके बाद जी जी
सर एक मैं एक सवाल कर लेता हूँ कि सर आप नए माहौल में, क्योंकि हम देखते हैं नए नए कानून भी आ रहे हैं, तो कुछ गवर्नमेंट से आपकी एक इंसानियत बोलिए के नाते कोई ऐसे अपील रहेंगी, कुछ ऐसे कानून वजाहत की जाए, बनाए जाए, ताकि जो धोखाधड़ी के मामला होते हैं इस पर रोक लगे और टिकट की वजाहत हो, जीएसटी की वजाहत हो, जो आपने कानून कायदे बताए, ऐसा कोई एक कानून कायदा बने ताकि एक गरीब के समझ में आ जाए कि भाई मेरा मामला साफ़ सुथरा है और मैं जो करने जा रहा हूँ वो क्लियर टाइटल में।
जी जी हाँ हाँ,
ऐसा कानून बनाने की ज़रूरत है आज के हालात में?
मेरे को लगता है 2014 के बाद में कानून बहुत ज़बरदस्त कानून आए हुए हैं।
एग्जाम्पल।
जीएसटी जीएसटी आपको एक एक टैक्स में आपको घुमा घुमा के रख दिए।
जी।
आप सामने वाले को पैसे दे रहे तो जीएसटी बिल नहीं लेंगे क्या उससे?
जी।
आप शादी पौती क्यों लेते हैं उससे?
जी।
आपने शादी पौती ली, इसका मतलब आपके पास में तो प्रूफ ही नहीं आपने क्या दिया बोल के उसको। आप जीएसटी का बिल लो, एक लाख का पैकेज ले रहे हैं आप, तो उसमें जो पाँच हज़ार पाँच टक्के जो टैक्स लगा रहा उन्हें, पाँच टक्के टैक्स लगा रखा देखो, पाँच टक्के उन्हें जीएसटी से टीसीएस लगा रखा देखो।
जी। जी।
आप देखा काम है ना, आप पैसे दे रहे तो आप पैसे देकर आ जाएंगे यार, बोलेंगे भाई हम आप चले जाओ, आप घर के मामला है, चले जाओ चले जाओ, तो वो होगा। अगर आप बिल नहीं है तो आप आपकी सुनवाई होंगी ना बाहर। कई टूर वाले भाग गए तो आपकी सुनवाई करने के लिए पुलिस स्टेशन वाले ने आपको हका लिया, पुलिस स्टेशन में आपकी कंप्लेंट तक नहीं ली गई, इसलिए कि आपने जीएसटी नहीं, जीएसटी का बिल आपके पास में नहीं है। आप कैसा दावा करेंगे कि टूर वाला भाग गया हमारे पैसे लेकर?
जी।
आप सामने वाले को पैसे दे रहे हैं, दस रुपये भी अगर दे रहे गवर्नमेंट को आप आ, मैंने देखा है अभी क्या दस दस रुपये की फीस अगर हम भर रहे हैं तो उस पर गवर्नमेंट का बारह टके जी एस टी लग के आता है उसके ऊपर, दस रुपये के बिल के ऊपर।
जी।
तो इसका दिया ना सर्विस का पाँच टके G S T G S T का बिल लो आप, टी सी एस का बिल लो आप, उससे बात खत्म।
सर एक और दावा किया जाता है टूर टूर वालों की तरफ से, बेहतरीन खाने हैं, दस किस्म के खाने, वो क्या मामला रहता है?
वो पैकेज है,
अच्छा।
सेमी डिलक्स रूम, डिलक्स रूम, सादी होटल, भटियार खाना और रोड पे का खाना।
जी। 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 हाँ। अच्छा, मतलब टिकिया पाव जैसा, टिकिया पाव जैसा रोड के ऊपर ऐसा।
जैसा पैकेज देंगे वैसा खाना मिलेगा। बात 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 समझ सकते हो।
तो भटियारा खाना बोले किसको बोलेंगे सर आप?
भटिया खाना बोलते तो हमारे पास औरंगाबाद में भटिया खाना बोले तो बड़ा किराया में, किराया बड़ा अच्छा एरिया भाई अपना।
जहाँ किराया पड़े बहुत है। अच्छा नहीं नहीं भटियारा खाना नहीं।
<laughs> भटिया खाना बोले तो हमारे ज़माने में था वो, तो एक देख के अंदर खाना बन गया, वही मसाले में बस ला शिरवा ला शिरवा वाला जो चलता है मामला, और जो लिमिटेड खाना रहता वो पचास रुपये में पेट भर के, तो वो खाना है वहाँ पे,
अच्छा अच्छा चल रहा है। हाँ। जी। तो उसमें एडजस्ट कर लेते।
वो एडजस्ट कर लेते।
फिर दस किस्म का जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो क्या है फिर?
दस किस्म के लफ्ज़ इस्तेमाल करने में बोलने में क्या मज़ा आता ना सब, तो मज़ा आता बेहतरीन खाने बेहतर।
अच्छा, मतलब वो भी एक वो भी रुझाना वाली बात है मतलब।
हाँ वाली बात है।
अपनी तरफ रुझाने, अपनी तरफ रुझाने के लिए
हाँ सामने वाला समझना चाहिए ना भाई, एक, एक टूर वाला है, एक टूर वाला एक, एक बीस दिन के एक लाख रुपए ले रहा और दूसरा टूर वाला अस्सी हज़ार में ले रहा, और कुछ तो वजह होंगी, वो आपके रिश्तेदार थोड़ी है।
जी। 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 जी।
बिल्डिंग दूर होंगी, खाने में फ़र्क
जी।
बिल्डिंग दूर होंगी, खाने में प्रॉब्लम होगा, गद्दे में खटमल होंगे, कुछ ना कुछ होगा कि नहीं होगा।
जी।
उन्हें कम ले रहा ना पैसे आपसे, इन्हें बीस हज़ार ले रहा, ज़्यादा ले रहा, मतलब यानी कि बीस हज़ार रुपये कमा रहा आपको नहीं, बीस हज़ार की सर्विस आपको अच्छी दे रहा हूँ, आपको होटल खरीद दे रहा, आपको डिलक्स रूम दे रहा, आपको खाने बेहतरीन दे रहा।
अस्सी में अस्सी में नॉर्मल हो।
जब उसके पैसे उन्हें जो पैकेज रखा वो पैकेज के मुताबिक आप चले जाओ। आप जो है टिकट के जहाज़ के पैसे पूरे दे रहे, वीज़ा के पैसे पूरे दे रहे, बराबर है, फिर बच रहा क्या?
जी।
होटल और खाना। आप उसमें कम कर रहे हो तो आपको दे रहा फिर भटा खाने का खाना हो।
सर एक तसव्वुर समाज में पाया जाता है कि जो लोग उम्र को कारोबार कर ले कर रहे हैं, लोगों ने बोले यार अच्छा लोगों ने धंधा बना लिए, लाखों रुपए कमा रहे। मेरा सवाल ये है कि इसमें वाकई कमाई का आइटम है कि बस ऐसी अफवाह चल रही है?
अफवाह है।
अफवाह है।
ये काम खिदमत खल्क का है, बड़ा बेहतरीन काम है कि आप इंसान ज़िंदगी भर सोचता कि मैं एक बार काबतुल्लाह का मैं दीदार करूँ।
जी। जी। जी।
अल्लाह ताला ने हमको उनके खादिम बना के भेज रहा, बार बार भेज रहा, बार बार भेज रहा, इससे बड़ी कमाई को हो सकती है। लेकिन लोगों इसमें पैसों से कमाई ढूंढनी है तो फिर वो तकलीफ वाला मामला हो जाएगा।
इसमें एक बात
एक ऐसे करीब आइए, करीब आ जाइए।
कहूँगा इस मामले में, जैसे टूर वाले इनकम के बारे में सोचते हैं लोग, लोगों की राय जो होती है, तो मैं एक बात
जी।
जो अच्छे अच्छे वाले निकालो, बाकी छोड़ो
कहूँगा, जो शख्स पैसे के पीछे दौड़ता है तो पैसा उससे दूर भागता है, और जो शख्स
जी। हाँ।
ये अच्छी बात भी नहीं हो, सही बात भी गलत है।
पैसों को अपने पीछे दौड़ा है तो वो कामयाब होता है। जिसमें से हमारे डॉक्टर समीर साहब, समीर गौरी साहब है, ये पैसे के पीछे कभी नहीं भागे, ये पैसे को पीछे दौड़ा है।
जी।
तो जैसा उन्होंने बताया कि मेरा कारोबार बिजनेस शायद भी बैठे
जी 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 भी बिल्कुल। इसमें कैसा है, अल्लाह के मेहमानों की खिदमत करने से अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है अपनी कमाई में बरकत अता करता है। अगर हाजियों की खिदमत से अगर एक हज़ार रुपये बचता है तो वो ये चुनाचे वो दस हज़ार के बराबर लगता है।
जी।
अल्लाह ताला यानी कि हम लोग जब ले जाते हैं और लाते हैं तो इसमें इतनी बरकत अता करता है कि जिससे दिल को बहुत सुकून मिलता है।
जी।
अल्लाह के मेहमान की खिदमत करने के बाद नींद बहुत अच्छी आती है, कोई बीमारी नहीं होती है और रूहानी बहुत तरोताज़ा रहती है, क्योंकि आगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कराने के बाद रूह परवा यानी कि रूह बहुत खुश होती है इंसान की। और इसमें मैं ये भी कहूँगा लोगों से
हम्म।
कि अपना जो उम्रे को जो जाने वाले लोग हैं तो बार्गेनिंग ना करें।
जी। जी।
यानी कि अगर वो अस्सी ले रहा है तो आप बयासी ले लो, वो एक बीस ले रहा है तो आप नब्बे ले लो। नहीं, अल्लाह के राह में जाने वाले लोग और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत को जाने वाले लोग बार्गेनिंग मत किया करो, क्योंकि सब्ज़ी का ठेला नहीं है पहली बात, या कोई मंडी नहीं है ये।
जी।
आप जो है ज़ियारत के लिए जा रहे हैं, अल्लाह के घर को जा रहे हैं। अगर आपको ज़िंदगी में तरक्की करना है तो टूर वाले को मजबूर मत करो कम पैसे करके भागने के लिए, क्योंकि इसमें हम हमारा सबसे बड़ा हाथ है। अगर एक लाख मांगता है तो वो अस्सी ले रहा है, उसके पास चले जाएंगे, वो बेचारा परेशान होकर भाग जाता है।
जी।
तो ये ऐसा मत करो, आप बार्गेनिंग मत करो, अल्लाह की राह में खर्च करो। अल्लाह ताला एक रुपया खर्च करेंगे आप तो एक लाख देगा, इससे बड़ी और क्या शहादत दो आपको मैं।
जी।
अल्लाह के रसूल सरकार वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मदीने मुनव्वर और मक्का में आ कर के ख़र्च करता है कि मैं उसे बरकत बरकत अदा करूँगा, यानी कि वहाँ की बरकतों से नवाजूँगा।
जी।
और क्या चाहिए आपको? जो यहाँ से तिजारत करे, हिजरत तिजारत करे, ख़रीदो फ़रोख्त करे, उनकी कमाई में इजाफ़ा होता है यहाँ आने के बाद।
जी।
अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा जो शख्स यहाँ से जाता है नीयत साफ़ रहती है, जो भी ख़र्च करता है, जो यानी कि न्याज़ न्याज़ भी करवाते हैं वहाँ लोग जाने के बाद, तो उन सबको इसमें बहुत फ़ायदा होता है।
अच्छा। जी।
अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये तो कहूँगा कि दौलत तो नहीं कमाई, खिदमत करके मैंने वो दौलत कमाई। अल्हम्दुलिल्लाह बत्तीस साल हो चुके हैं।
जी।
मेरा भी जो है नागपुर में बहुत बड़ा टूर था, रजिस्टर्ड था।
हाँ।
यह अलग बात है कि मैं आज उससे अलग हो चुका हूँ, ये इनकम के सोर्स से मैं अलग हो गया।
ठीक। ठीक।
जो पैसे के पीछे दौड़ते मैं उनके साथ नहीं हूँ।
ठीक। एक मिनट आइए, एक मिनट, ऐसा मैं आखिर में ऐसा बोलिए।
एक मिनट, तुर्की मैं कहना चाहूँगा लोगों से कि हिंदुस्तान में तारीख़ी मकामात भी है, लेकिन तुर्की शहर में और भी है, जैसे कि मौलाना शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह और उनके मुरीद मौलाना रूम जलालुद्दीन रूमी साहब, यानी कि यहाँ के भी जो वाक़यात है दिलकश है और एक बार ज़रूर जाना चाहिए, ये आप लोगों से गुजारिश है। वहाँ के हालात और वहाँ के सब समझ में आ जाएगा आपको कि हमको हिंदुस्तान में कैसा रहना है और अपने हिंदुस्तान को कैसा संवारना है। इसमें आवाम की अगर मदद रहेगी तो इंशाअल्लाह ताला अपना हिंदुस्तान भी वैसी यूरोप के जैसा लगने लगेगा।
से आपने GLYSA के ज़िम्मेदार टूर्स के उनको सुना और हमने जो गुफ्तगू की, वैसा हम देखते हैं सोशल मीडिया पे मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे देख रहे हैं कि बस एक मुकाबला आराई का दौर चल रहा है, वो अस्सी ले रहा है, पचासी ले रहा है, नब्बे ले रहा है। तो हमारे जहन में बात खटकती थी। कई लोग पूछते थे ये क्या चल रहा है, कुछ लोग कहते हैं धंधा बना लिए, कुछ लोग कहते हैं कारोबार बना लिए। लेकिन हमारा एक मकसद था, जो ज़ियारत को जा रहे हैं, उम्रा को जा रहे हैं, हज को जा रहे हैं, और जो बहुत नेक नियति से जाते हैं, पाई पाई जोड़ के जाते हैं, जब हादसे का शिकार होते हैं, धोखा का शिकार होते हैं, तो क्या दिल कहता होगा, वो तो अल्लाह अल्लाह ही जाने। बहरहाल तमाम जो गुफ्तगू से निकल के आई, तमाम लोग चौकन्ना हो जाए, अलर्ट हो जाए। जैसा साहब ने मशवरा दिया है कि आपको क्या क्या चेक करना है, क्या क्या बातों पर नज़र रखना है, ये आप कीजिए, ये आपका अधिकार है, ये आपका हक है। आप ये नहीं बोल सकते हमें समझता नहीं है, हमें मालूमात नहीं है, उन्हें मीठी मीठी बात किया था, चाय पिला दिया था, बिस्किट खिला दिया था और हम झांसे में आ गए। ये चलने वाला नहीं है। आपकी ज़िंदगी गाड़ी कमाई, क्योंकि बहुत मेहनत से कमाते हैं, तो आपसे इतनी अपील है कि आप इस बात पे तवज्जो दें। अगर आप तवज्जो देंगे तो यकीनन ये हादसे कम होंगे और आपकी जो मुरादें हैं, जो दुआएं हैं, जो आपका मकसद है, वो यकीनी तौर से पूरा होगा।